Hey everyone, welcome back to my channel So, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली black outfit idea किस तरीके से आप black outfit को कस्टमाइज कर सकते हैं So, ये वीडियो उस बारे में तो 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 आपके साथ मैं आज के वीडियो में 10 look शेयर करने वाली हूँ तो चलिए शुरू करते हैं, let's get started अगर आपने मेरा चैनल अभी दिर सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें बाजु का बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो चलिए शुरू करते हैं, let's get started तो सबसे पहले बढ़ते हैं लोक नमबर वान के लिए जो कि इस तरीके का ब्लाक आउटफिट है प्लेन ब्लाक आपको जोजट या शिफॉन माटीरियल में इसमें एक अनार कली विद प्लेन ब्लाक डुपटा, ट्रस्ट मी ये बहुत अच्छा लगता है अगर आप उसके साथ एक अच्छा फुटवेर, पैवेर करते हैं और अच्छा हैस्टाल रखते हैं तो ये बहुत जादे एक क्लासी लोक आपको प्रोवाइड करता है तो आप इस तरीके का लोक जरूर अपने लिए बनवाएं और बहुत जादा बजट फ्रेंडली के साथ साथ ये बहुत जादा एक स्टाइलिश लोक होता है अब जो बढ़ते हैं वह है लोक नमबर टूब के लिए जो की अगें बहुत जादा स्टाइलिश आउटफिट है इस तरीके का इस तरीके का यहां पर पठ़ि आला सूट बनायागया गया है with plain outfit और जो दुपट्टा है उसमें सिर्फ और सिर्फ बूटी दी गई भी है आप इस तरीके का हेवी दुपट्टा ले सकते है with plain कुर्ती and plain पट्याला उसके साथ आप नीचे जूती वेर कर ले अच्छी बैंगल्स वेर कर ले बहुत जादा आपका एक एथनिक लोग त्यार हो जाएगा और बहुत जादा ब्यूरिफुल लगने वारा तो अगर आप सूट लावर हैं तो आप इस तरीके का लोग भी जरूर ट्राए करें अब जो बढ़ते हैं वो है लोग नमबर थ्री अगें ये अगें बहुत जादा प्यारा एक लोग अप का बनके त्यार हो जाएगा आप प्लीन फैबरिक को इस तरीके से स्टिच करवा ले और उसमें कांच की आजुबाजु लेस लगवा ले पूरे घेर में गले में आस्तीन में और नीचे थोड़ थोड़ा करके नीचे रॉफिल दिया गया हुआ है ये रॉफिल गाउन है आजकल रॉफिल गाउन बहुत जादा च्वेंड में है तो आप इस तरीके का रॉफिल गाउन बनवा सकते हैं अपने लिए और बहुत जादा beautiful लगने वाला है अब बढ़ते हैं जो है look number 4 again this is so pretty ये teenage girls के लिए perfect है नीचे short peplum kurty with नीचे dhoti pants में आप यहाँ पे colorful tassel लगवाले बहुत जादा अच्छा लगेगा और teenage girls के लिए perfect है college going girls के लिए perfect है ये look आप college में अराम से carry कर सकते हैं बहुत जादा आपको एक bohemian look मिलेगा और बहुत जादा आप differently इसे त्यार कर सकते हैं तो ये रहा मेरा look number 4 बढ़ते हैं look number 5 के लिए again this is very stylish look front slid gown is side slit है ये इसमें और नीचे काच के लिए इस लगी वी है अब आपके लिए इस लगी है आप fabric glue को इस तदीके का काच लगवा सकते हो plain fabric से इतना beautiful side slit gown with bands बनवा सकते हो इसे आप function party college functions में भी अराम से carry कर सकते हो बहुत जादा beautiful लगने वाला है अब बढ़ते हैं look number 6 again this is such a pretty look आपको plain अगर आपके पस नहीं है इस तरीके का plain कुर्टा और plain चुड़ीदा तो आप stitch करवा ले बहुत easily बन जाएगा और इसमें आप red chinry with red आपको नीचे foot wear करनी है और red lipstick लगा ले अगर आप किसी function में जा रहे तो इतना सुन्दर आपका एक look त्यारोजा है आप देखी सकते है स्क्रीन पे अब जो बढ़ते हैं वो है look number seven again this is such a pretty look आप देख सकते हैं नीचे pants है नेट क्या बनावा है नेट प्रेंट फैबरिक से अंदर रस्तर डाले है और again काच के लिए साज को बहुत ज़्यादा trend में है और market में बहुत तरीके के available है तो आप इस तरीके की lace लगवा के अपने लिए ये pants और कुर्टी बनवा सकते हैं बहुत ज़्यादा संदर लगने वाला है बहुत ज़्यादा beautiful लगने वाला है अब ज़रूर ट्राए करें आप परते हैं जो है look number 8 again this is very stylish and very unique and very different आप इस तरीके का धूती pants with off shoulder कुर्टी बनवाले और इस तरीके की tassel lace और गोटा पटी lace लगवा के अराम से आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं इस ड्रेस को कोई भी पुटी टेलर आपको ये पूरा आउटफिट तयार करके देदेगा again this is perfect for teenage goals और नीचे अच्छी आप heels या फिर जूती वेर करें बहुत ज़्यादा beautiful लगने वाला है बढ़ते हैं हमारे 9th look के लिए again this is 82 रुपटा with gown बहुत ज़्यादा सुन्दर ये एक outfit है ये भी अगर आपके पास plain कोई भी कुर्टा चुड़ार उसके साथ आप कोई भी कलर का अगर बना सी रुपटा लेते हैं yellow red पर make sure आप उसी matching की earring वेर करें ताकि ये look और भी ज़्यादा enhance हो सके तो इस तदिकी का look भी start करें आप सरूँ बढ़ते हैं हमारे जो last look है look number 10 इस नेट का उपर जो इस तदिकी का embroidery net मिलता है आप वो लगवा सकते हैं और नीचे clean gown again this is one of my favorite और बहुत बीरिफुल है बहुत बज़ट फ्रेंदी है आपके सारे outfits बनके तयार हो जाएंगे पर वो दिखने में उतना ही संदर लगेंगे so guys मुझे comment section में नीचे बताना आपका कौन सा look favorite है और मेरा look number 5 favorite था आप अपना बताईएगा और आज की अगर वीडियो आपको अच्छी लगिए तो प्लीज में चाहाँ को subscribe करें like and share भी ज़रूर करें नीचे comment करें मुझे suggest करें कि मैं आपके लिए किस तरह के वीडियो बनाऊ so guys thank you so much for watching bye bye till the next time